डियर स्टूडेंट्स, जब बात आती है आई की तो क्वेश्चन उठता है कि आई जिसका मतलब होता है मैं, ये है क्या भाई? आई एग्जैक्टली Singular है कि Plural है? तो आज का जो वीडियो है इसी पर रिसर्च बेस्ड है। आई को डिटेल बता रहा हूं कि एग्जैक्टली है क्या, Singular है कि Plural. तो सबसे पहले तो आप समझे कि ये एग्जैक्टली है क्या। तो भाई ये एक प्रोनाउन है। पार्ट्स ऑफ स्पीच में आई जो है वो आपका प्रोनाउन है, जिसका मतलब होता है सर्वनाम, राइट। तो ये एक प्रोनाउन है सबसे पहली चीज। दूसरा, जब हम बात करते हैं प्रोनाउंस की तो इसमें तीन पर्सन होते हैं स्टूडेंट। एक होता है फर्स्ट पर्सन, दूसरा होता है सेकंड पर्सन और तीसरा होता है थर्ड पर्सन। तो फर्स्ट पर्सन में आता है आपका आई आता है और वी आता है। सेकंड पर्सन में आपका आता है स्टूडेंट you, और थर्ड पर्सन में आता है ही, she, they, it. ये आपके थर्ड पर्सन होते हैं। आई और वी को फर्स्ट पर्सन इसलिए कहते हैं क्योंकि हर व्यक्ति अपने आप को आई समझता है। अगर मैं अपने बारे में कुछ कहूंगा तो मैं अपनी शुरुआत आई से करूंगा। मैं अपने बारे में कुछ बताऊंगा तो मैं अपने आप को आई कहूंगा, मी कहूंगा, माय कहूंगा, माइन कहूंगा, my self कहूंगा। ये इससे बनने वाले आपके अलग-अलग टाइप से प्रोनाउन के, जिसमें एक पॉजेसिव है, एक रिफ्लेक्सिव है, एक ऑब्जेक्टिव के इसमें दिया हुआ है आपको। तो ये सब कुछ इसमें आपको दिया हुआ है। ऐसे ही वी जो है इसमें भी I include होता है। जब हम कहते हैं we are Indians, that means यहां पर आई जो है वी में इंक्लूड है, इसीलिए इसको भी फर्स्ट पर्सन माना गया है, राइट। दूसरी बात हम लोग करते हैं सेकंड पर्सन की। तो सेकंड पर्सन जो होता है वो आपका You होता है। जैसे मैं अगर आपसे बात करूंगा तो मैं हूंगा फर्स्ट पर्सन, आप मेरे लिए रहेंगे सेकंड पर्सन। लेकिन जब आप मुझसे बात करेंगे तो आप खुद अपने आप को फर्स्ट पर्सन मानेंगे और मुझे आप You कहेंगे, तो मैं आपके लिए फिर सेकंड पर्सन हो जाऊंगा। इसी तरीके से मैं और आप मिलकर मिलकर जब किसी थर्ड की बात करेंगे तो उसके लिए यूज होगा ही। जैसे मैंने कहा कि वह मेरा फ्रेंड है, तो मैंने आपसे कहा कि वह मेरा फ्रेंड है, तो मैं हो गया फर्स्ट पर्सन, आप लिसनर है, आप हो गए सेकंड पर्सन, और वो जो व्यक्ति वहां खड़ा हुआ है वो हो गया थर्ड पर्सन। तो ही, she, they, it, ये सारे आपके थर्ड पर्सन होते हैं। तो ये तो रही प्रोनाउन के बाद जिसमें आई आपका फर्स्ट पर्सन हो गया। अब प्रश्न उठता है कि सर ये Singular है कि Plural? तो भाई Singular और Plural का मेजरमेंट किस चीज से होता है ये समझ ले आप। Singular मतलब जो एक की बात करें और Plural मतलब जो दो या दो से ज्यादा की बात करें। तो आपको बता दूं स्टूडेंट, आई जो है ये आपका Singular है, it is not plural, it is singular. ये Singular क्यों है, ये Plural क्यों नहीं है, वो बताने के लिए मैं आपको बताता हूं कि भाई ये Singular क्यों है। क्योंकि आई जो होता है इसके अंदर एक ही व्यक्ति है जिसका मतलब है मैं।
Right right? मैंने कहा मैं अपना काम कर रहा हूं, I am doing my work. फिर आप कहोगे सर इसके साथ फिर Plural की वर्ब क्यों लगती है जब ये Singular है? तो आपको वर्ब के बारे में कुछ चीजें मैं क्लियर कर दूं कि वर्ब लगती कैसे है। तो आप इधर देखिए, जब बात करते हैं वॉज और वर की, तो आपने देखा होगा आई के साथ हम क्या लगाते हैं, वॉज लगाते हैं, और बाकी सारे सब्जेक्ट के साथ में वर लगता है। तो वॉज और वर जो लगता है ये Singular और Plural को देखकर लगाते हैं, तो सारे Singular सब्जेक्ट के साथ में आई लगता है। लेकिन जब बात करते हैं हम लोग हैज और हैव की, तो हैज और हैव की जब हम लोग बात करते हैं तो ये आपका जो होता है ये आपका Singular Plural को देखकर नहीं लगता स्टूडेंट। ऐसे ही डज और डू, ये भी आपका Singular और Plural को देखकर नहीं लगता, ये लगता है पर्सन को देखकर। आपको याद रखना है कि डज और हैव का उपयोग आपको करना है थर्ड पर्सन के साथ में, और वो भी थर्ड पर्सन में Singular होना चाहिए। अगर वो थर्ड पर्सन है पहली कंडीशन, दूसरा थर्ड पर्सन में अगर वो Singular है तो उसी के साथ आपको डज और हैज का उपयोग करना है। जैसे कि ही, she, it. आप दे के साथ हैज नहीं लगा सकते क्योंकि दे आपका थर्ड पर्सन तो लेकिन Singular नहीं है। तो यहां पर ये जो हैज और हैव लगता है ये पर्सन के अकॉर्डिंग लगाते हैं हम, इसीलिए इसमें आई के साथ आपको क्या लगाना होता है, हैव लगाना होता है, क्योंकि आई जो है वो Singular तो है लेकिन कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है। और हैज और डज को लगाने का नियम क्या होता है कि हैज और डज वहीं लगेगा जहां पर जो सब्जेक्ट है वो थर्ड पर्सन हो और थर्ड पर्सन में Singular हो, इसी वजह से ऐसा होता है। सो अक्सर स्टूडेंट्स को दिमाग में क्या चलता है कि आई Plural होगा। Students let me tell you, I plural नहीं है। बात करते हैं You की। You क्या है? तो भाई You एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि Singular भी है और Plural भी है भाई, लेकिन इसके साथ में हमेशा जो हेल्पिंग वर्ब लगती है वो Plural की ही लगती है, क्योंकि हमें पता नहीं होता है, या अगर हमें पता भी है कि वो Singular है Plural है, लेकिन हमेशा याद रखना इसके साथ आपको Singular की ही वर्ब, इसके साथ आपको हमेशा Plural की ही वर्ब लगानी है। You जब मैं कहूंगा आपसे कि तुम्हें अपना काम स्वयं करना चाहिए, तो यहां कहा जाएगा you should do your work yourself. आप देख सकते हैं लास्ट में मैंने योरसेल्फ यूज किया है क्योंकि मैं बात आपकी अकेले की कर रहा हूं। लेकिन जब मैं कहूंगा कि आप सभी को अपना काम स्वयं करना चाहिए तो English में कहा जाएगा you all should do your work yourself. यहां मैंने योरसेल्फ यूज किया है क्योंकि यहां पर मैं बात आप सभी की कर रहा हूं। तो You एक ऐसा सब्जेक्ट है जो Singular भी है और Plural भी है। साथ ही उम्मीद करता हूं कि आपको एग्जैक्टली आई का पता चला होगा कि आई कौन सा सब्जेक्ट है। तो I singular सब्जेक्ट है स्टूडेंट, लेकिन इसके साथ Plural की वर्ब किस वजह से यूज होती है वो भी मैंने बताया। English grammar में दो ही ऐसी वर्ब्स हैं, एक है आपका डज और दूसरा है आपका हैज हैव, जिनको आप पर्संस के अकॉर्डिंग लगाते हैं, न कि Singular Plural को देखकर। तो ये कुछ नियम है जो आपको अपने दिमाग में याद रखने हैं और इसी वजह से English थोड़ी सी स्टूडेंट्स को कंफ्यूजिंग और कॉम्प्लिकेटेड लगती है। I hope dear students कि आपको एग्जैक्टली पता चला होगा कि आई, जिसको मैंने पहले तो Pronouns बताया, प्रोनाउन में तीन category, first person, second person, third person के बेसिस पे आपको एक्सप्लेन किया, साथ ही फिर Singular Plural आपको बताया और आपको एग्जैक्टली बताया कि डज और हैज के साथ में आपको Singular थर्ड पर्सन लगाना, बाकी सारे सब्जेक्ट के साथ में आपको जो है हैव और डू को यूज करना। I hope dear students video अच्छा लगा, इसे लाइक करें, फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऑथेंटिक कंटेंट के साथ में। तब तक tata bye, have a good day.